अस्सलाम आज मैं आप लोगों को बुरखे के ऊपर burkha रखकर कटींग करने का तरीका बताऊंगी। देखिए, ये पूरा कपड़ा हमने टोटल कपड़ा सवा पाँच मीटर का लिया हुआ है। इसमें हमें डबल बेल आस्तीन कट करना है, यानी कि फ्रिल आस्तीन। तो इस तरह हमने इसे इस कपड़े को फोर फोल्ड करके बिछा लिया है। देखिए, ये फोर फोल्ड है, मैं इसमें इधर बता रही हूँ। ये साइड इस, इस तरह ओपन रखा हुआ है हमने। देखिए, इस तरह हमने चार पदर कपड़ा ले लिया है। देखिए, इस तरह ये फोर फोल्ड कपड़ा बिछा लिया है हमने और इस साइड हमारा फोल्ड का कपड़ा है। और ये टेप रखकर मैंने इसका साइज बताने के लिए टेप रखा हुआ है। देखिए, एक टेप पूरा रखने के बाद भी हमने दूसरा टेप भी इसमें अटैच किया हुआ है। तो इस तरह ये सवा पाँच मीटर कपड़ा है। अब हम इस पर पुराने बुरखे को रखकर घड़ी करके रखेंगे, उसे भी फोर फोल्ड करते हुए। देखिए, हमने इस तरह पहले के बुरखे को यानी सिले हुए बुरखे को इसके ऊपर इस तरह बिछा लिया है। अब हम इसके बाजू से मार्क लगाएंगे, मार्क चौक से। देखिए, नीचे जो इतना कपड़ा हमने रखा हुआ है ये हमारी मार्जिन के लिए है, यानी कि मोड़कर सिलाई करने के लिए। अब इसी के किनारे से हम इस पर डायग्राम बनाएंगे। देखिए, एक निशान हमने इस पे शोल्डर का बना लिया है। अब इसमें मार्जिन का निशान लगाएंगे आधा इंच। देखिए, इस तरह हमारा ये मार्जिन का निशान हो चुका है। ये शोल्डर की मार्जिन है और ये यहाँ पर बगल के पास बगल की मार्जिन है। अब हम इसी तरह यहाँ पर भी एक मार्जिन निशान लगाएंगे और इसके साइड से निशान लगाएंगे। तो देखिए, ये इस तरह हम यहाँ पर बगल का निशान लगाएंगे और इसके साइड से इस तरह पूरा नीचे तक निशान लगा लेंगे। देखिए, इस तरह हमने पूरा नीचे तक निशान ले लिया है। अब हम इस पे मार्जिन यानी कि माये का निशान लगाएंगे इसके साइड से। देखिए, माये का भी निशान इस तरह हमने लगा लिया है। मैंने ये तकरीबन डेढ़ इंच से पौने दो इंच के बीच में माया लिया हुआ है। आप चाहे तो बढ़कर भी ले सकते हैं या फिर कम भी ले सकते हैं। अब हम बगल का निशान बनाएंगे तो इस आस्तीन को इस तरह मोड़ देंगे और मोड़ने के बाद हम इसे राउंड निशान बना लेंगे। देखिए, इस तरह हम इसे राउंड निशान कर लेंगे बगल का। तो ये इस तरह हमारा बगल का निशान भी बन चुका है। अब देखिए, ये ब्लैक कपड़े में घेरा कम है, इसके लिए हम यहाँ से छोटी सी दो कली यानी कि ज्वाइंट लगाएंगे, चार कली। अब पहले हम इसे कट कर लेंगे और नेक का साइज भी हम इस पर ही लगा लेंगे। देखिए, ये हमारे गले का निशान है, तो ये सिया हुआ है, इसमें हम मार्जिन लगाकर इतना लेंगे। और पीछे का नेक नहीं होता है, पीछे हमें पट्टी लगाकर सिलाई करना है। तो इस तरह हमारा ये गले का निशान भी हमने बना लिया है। अब हम इसे कट करेंगे। देखिए, ये मैं कंप्लीट बता रही हूँ डायग्राम इसका, जिस तरह हमने निशान लगाया। अब हम इसे कट करेंगे।
हमने इस बुरखे की कटिंग कर ली है, इसे कट कर लिया है। देखिए अब इसमें ये घेरा हमारा कम हो रहा है, हमें यहाँ पर जॉइंट लगानी है। तो हम ये नीचे का जो हिस्सा है यहाँ से हमने लिया हुआ है, इस हिस्से को इसके साथ अटैच करेंगे। देखिए इस नीचे हुए बचे कपड़े को हमने इस तरह यहाँ पर लगा लिया है। आधा इंच हम इसके ऊपर उठाकर रखेंगे कपड़े के ऊपर, ताकि हमारी मार्जिन यानी कि सिलाई का कपड़ा होना चाहिए। तो इस तरह हम इसे भी कट कर लेंगे। देखिए हमने यहाँ से ज़्यादा कपड़े को निकाल लिया है। अब ये हमारी चार कली लग चुकी है जो घेरा बढ़ाने के लिए हो चुकी है। तो इस तरह हमारा ये burkha कट हो गया है। अब हम आस्तीन बताएंगे इस बुरखे के। बुरखे के गले, बुरखे का पीछे का गला नहीं कट होता है, सिर्फ सामने का गला कट होता है। तो देखिए ये हमारा बैक साइड का हिस्सा हमने हटा लिया है। अब हम फ्रंट के हिस्से पर यानी सामने के हिस्से पर इस तरह बुरखे को बिछाते हुए इस गले का निशान लेंगे और यहाँ से जितना ओपन है वहां पर हम उतना ही कट कर लेंगे। तो देखिए इस तरह मैंने इसे गले का निशान बना लिया है। अब मैं इसे कट कर रही हूँ। देखिए इस तरह हमारा ये राउंड नेक कट हो चुका है। अब हम ये दो से ढाई इंच का इतना सा कट करेंगे, क्योंकि यहाँ पर जिस तरह इस बुरखे को लूप आया हुआ है, एक बटन और ये डोरी, उसी तरह हम इसमें भी बनाएंगे। तो ये हमारा गला भी कट हो चुका है। अब हम आस्तीन बताएंगे। ये इस तरह हमारी ये कंप्लीट बुरखे की कटिंग हो चुकी है। अब हम इसके आस्तीन बताएंगे। ये बचे हुए कपड़े में हम आस्तीन का कटिंग करेंगे। देखिए अब इस बचे हुए कपड़े में हम फोल्ड साइड, इस साइड का कपड़ा फोल्ड है तो इस फोल्ड साइड हम आस्तीन को अच्छे से बिछा लेंगे। देखिए आपको अगर इस तरह के आस्तीन चाहिए तो आपको इस तरह नीचे मार्जिन लेना है जो इसमें फोल्ड करके लगानी है, और ये लास्टिक लगी हुई है, लेकिन हमें इसमें बेल आस्तीन लगानी है। तो हम देखिए यहाँ पर हमने भी यहाँ पर भी आधा इंच मार्जिन ली है यहाँ पर, लेकिन हमें बेल आस्तीन निकालना है तो हम यहाँ पर यानी कि ये जितने आस्तीन है उसमें आधे हिस्से तक इसे फोल्ड कर लेंगे और यहाँ पर एक निशान बना लेंगे और नीचे से हम बेल लगाएंगे, फ्रिल लगाएंगे। देखिए हमने यहाँ पर आधे आस्तीन से थोड़ा सा बढ़कर निशान लगा लिया है इसे मोड़ते हुए, और यहाँ पर भी हमने जैसा बुरखे में मार्जिन ली थी उसी तरह हमने आस्तीन की भी मार्जिन ले ली है। अब हम इस आस्तीन को इस तरह हटाते हुए थोड़ा थोड़ा करके डायग्राम डालेंगे। ये माये का डायग्राम है, इसे राउंड बना देंगे। इस तरह हम देखिए ये इस तरह हमारे आस्तीन हम कट कर लेंगे। इसके बाद नीचे डबल फ्रिल लगाने का तरीका बताएंगे। पहले हम ये आस्तीन कट करेंगे। देखिए हमने आस्तीन कट कर लिया है। अगर हम इसे टेप से मापेंगे तो ये 14 इंच के है आस्तीन। अब हमें नीचे की फ्रिल कट करने के लिए इन आस्तीनों की लंबाई ले लेनी चाहिए। ये टोटल कितने इंच के आस्तीन है इसे माप लेना चाहिए। देखिए ये टोटल आस्तीन हमारे 23 इंचेस के हैं, तो उसमें 23 में हमने ये इतना हिस्सा 14 इंच का माइनस कर लेना चाहिए और जो बच रहा है उसे बेल निकालनी चाहिए। देखिए अब ये जो बचा हुआ कपड़ा है हमारे पास, इस कपड़े में हम फ्रिल निकालने के लिए ये फोर फोल्ड कपड़ा है, इसे अम्ब्रेला फ्रॉक की तरह ट्रायंगल शेप में बिछा लेंगे। यानी इस तरह हम इसे नोक का हिस्सा बना लेंगे और इस आस्तीन को जो हमने कट किया है इसे और एक बार दोबारा फोल्ड करेंगे और इसे इसके पास रख देंगे। जो हमने देखिए ये, ये जो हमने आस्तीन कट किया था इसे फोल्ड करेंगे। फोल्ड करते हुए हम इसके कोने के हिस्से पे, यानी कि जहाँ हमें फ्रिल लगानी है उस हिस्से पे रखेंगे और यहाँ पर एक निशान बनाएंगे। देखिए इस तरह हमने निशान लगा लिया है। थोड़ा सा हिस्सा हम बाहर की तरफ रखेंगे क्योंकि ये मार्जिन होता है। अब हम यहाँ से आस्तीन की लंबाई देखते हुए निशान लगाएंगे। देखिए नीचे का हिस्सा 10 इंच आ रहा था, हमें 2 इंच माया मिलाकर 12 इंच पर इस तरह राउंड टिक कर लेना है, टेप को हटाते हुए इसके पास से। देखिए 12 इंचेस, 2 इंच हमने मार्जिन ले लिया है। अब हम इस बेल को यानी कि फ्रिल को कट कर लेंगे। इस तरह हम इसे ऊपर का हिस्सा भी हम कट करेंगे। देखिए इस तरह जब हम इसे कट करते हैं तो ये फ्रिल हमारी इस तरह निकलती है। अब मैं इसे ओपन करके बताती हूँ। देखिए ये इस तरह है, लेकिन हमें इतनी बड़ी फ्रिल गोल राउंड नहीं लगानी है, बल्कि इसे इस तरह बीच में से ओपन कर लेना है, यानी कि हम इसे बीच में से कट करेंगे, एक आस्तीन को एक और नीचे की एक आस्तीन को। तो इस तरह हम इसे कट लगा लेंगे। देखिए अब ये दोनों आस्तीन की एक एक फ्रिल निकल चुकी है। इस तरह हमारी ये दोनों फ्रिल हो चुकी है। अब इसमें हम और थोड़ी छोटी फ्रिल लगाएंगे, यानी ये एक लंबी फ्रिल हो गई बेल जिसे मैं बोल रही हूँ। अब एक छोटी लगाएंगे। छोटी कट करने के लिए भी हम इसी तरह ट्रायंगल शेप यानी तीन कोनी कपड़ा बिछा लेंगे बचे हुए कपड़े को। देखिए इस कपड़े को मैंने ट्रायंगल शेप में नहीं बिछाया, बल्कि इस तरह ओपन रखा है। ये टू फोल्ड है इस तरह, और ऊपर का जो हमने नोक कट किया हुआ था वो उसी तरह डायग्राम डाल लिया है। और अब हम इसे छोटा करने के लिए पहले मैंने इसका टिक लगा लिया है। अब हम इसे पाँच पाँच इंच छोटी कर लेंगे, यानी कि पाँच इंच माइनस कर लेंगे इसमें से। सॉरी, पाँच इंच नहीं बल्कि हम इसे चार इंच कम करेंगे। देखिए इसे चार चार इंच पर मैंने इस तरह कम कर लिया है। ऊपर के कपड़े को हटाते हुए हम इसे चार चार इंच कम कर लिया है। अब हम इसे इस निशान को कट करेंगे तो हमारी छोटी फ्रिल निकल जाएंगी। देखिए अब मैं इसे कट कर रही हूँ। देखिए ये फ्रिल लगाने की वजह से इस बुरखे में ज़्यादा कपड़ा नहीं बचा है, बल्कि ये साइड का जो हिस्सा निकला है उतना ही कपड़ा बचा है। और हमें इसमें अभी गले की पट्टी भी निकालनी है। ये ऊपर का हिस्सा हम कट कर रहे हैं जो कि हमें आस्तीन में अटैच करना है। तो देखिए अब हमारी ये दो फ्रिल बन चुकी है, छोटी फ्रिल। ये हमारी दो छोटी फ्रिल बन चुकी है। अब हम इस बड़ी फ्रिल पे ये रखकर बताएंगे। देखिए इसे ऊपर का हमने बराबर कट करना है और नीचे ये एक छोटा एक बड़ा है। तो ये एक आस्तीन की फ्रिल हो चुकी है और दूसरी आस्तीन की फ्रिल ये है, इसमें भी हमने एक छोटा और एक बड़ा कट कर लिया। अब इसमें हमें पीको कराना है नीचे घेरे में। देखिए ये ऊपर का आस्तीन है, इसे हमें सिलाई करने के बाद जब ये आस्तीन अपना कम हो जाता है जब हम इसे इसके साथ अटैच करेंगे। इसे भी हमें साइड से सिलाई लेनी है। तो इस तरह हमारे ये आस्तीन भी हो चुके हैं, फ्रिल आस्तीन डबल, यानी कि डबल घेरे के। तो इस तरह हमें इसमें इस बुरखे को बनाने के लिए सवा पाँच मीटर कपड़ा लगा है, जिसका पना छोटा है इस बुरखे का कपड़े का, यानी कि चौड़ाई कम है। तो ये हमारा फ्रिल वाला बुरखे की कटिंग हो चुकी है। अब जिस तरह हम ए लाइन फ्रॉक सीते हैं बिल्कुल उसी तरह इस बुरखे की भी सिलाई होगी। मेरा वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल का सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.